Hello everyone, welcome back to my channel and मैं हूं दीपा। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि गांव में धाई माँ के द्वारा या पुरानी औरतों के द्वारा ऐसे कौन से लक्षण देखे जाते हैं जो बताते हैं कि गर्भ में बेटा पल रहा है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि गांवों में छोटी-मोटी चीज़ों के लिए या छोटी-मोटी बीमारियों के लिए डॉक्टर्स के पास नहीं जाया जाता है, घर में ही कुछ आयुर्वेदिक या आ, कुछ नुस्खे आजमा कर उन्हें ठीक कर लिया जाता है। पहले की जो धाई माँ हुआ करती थी या पुरानी औरतें हुआ करती थी 90-80 साल की, वो काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस हुआ करती थी। उनके द्वारा कई डिलीवरीज कराई जाती थी। किसी भी प्रेग्नेंट महिला को देखकर वो जान जाया करती थी, वो अनुमान लगा लेती थी कि उसके गर्भ में बेटा पल रहा है या बेटी पल रही है। उनके पास इतना एक्सपीरियंस होता था। फ्रेंड्स, मैं ये बिल्कुल नहीं कह रही हूँ कि उनकी बातें 100% सही ही हुआ करती थी। साइंस उनकी बातों को बिल्कुल नहीं मानता है और ये बातें कभी-कभी गलत भी साबित होती थी। लेकिन फ्रेंड्स, उनके पास थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस तो होता ही रहा होगा, जिसके कारण उनके अनुमान कभी-कभी सही हो जाया करते थे। तो फ्रेंड्स, यदि आपके मन में भी ये जिज्ञासा आती है कि हमारे घर में बेटा है या बेटी है, उसका स्वागत हम किस तरह से करें, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। वीडियो शुरू से लास्ट तक जरूर देखें। अगर वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक भी करें। तो आइए फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, बेटा और बेटी दोनों समान है, लेकिन फैमिली कंप्लीट करने के लिए जिस तरह बेटा जरूरी है उसी तरह से बेटी भी जरूरी है। कुछ लोगों को पहले से बेटा है उन्हें बेटी चाहिए और कुछ लोगों को पहले से बेटी है उन्हें बेटा चाहिए। ये वीडियो बेटा या बेटी किसी में भी भेदभाव नहीं करती है। दोस्तों, बेटा और बेटी दोनों ही समान है और दोनों को समान प्यार देना चाहिए। इस वीडियो को देखकर कोई भी गलत कदम ना उठाएं। दोस्तों, यहाँ पर मैं अपनी एक्सपीरियंस भी शेयर करूंगी, क्योंकि मुझे एक बेटा और एक बेटी दोनों है और दोनों के लक्षण मेरे साथ क्या हुए मैं आपसे शेयर करूंगी। दोस्तों, कहा जाता है कि यदि प्रेगनेंसी में आपकी स्मेल करने की क्षमता बढ़ गई है, आपको लहसुन, प्याज या किसी भी बघार छौंक की स्मेल अच्छी नहीं लगती है, उसकी स्मेल से आपको वॉमिटिंग जैसा फील होता है, आपको वहां से चले जाने की इच्छा होती है, तो कहा जाता है कि आपने गर्भ में लड़का कंसीव किया है। लेकिन वहीं पर अगर आपको कोई फर्क नहीं पड़ता है, आप पहले जैसे ही हैं, तो कहा जाता है कि आपने लड़की कंसीव करी है। अगला लक्षण है कि अगर आपको प्रेगनेंसी में आलस बहुत कम आता है, किसी भी काम करने में आप परेशान नहीं होते हैं, जल्दी-जल्दी कोई काम कर लेते हैं, तो कहा जाता है कि आपने गर्भ में लड़का कंसीव किया है। लेकिन वहीं अगर आपको प्रेगनेंसी में बहुत भारीपन फील होता है, आपको कोई काम करने में बहुत आलस लगता है, आप वो काम करने की इच्छा बिल्कुल नहीं करता है, तो ऐसे में आपने एक लड़की कंसीव करी है। दोस्तों, ये बात मेरे साथ पूरी तरह से सही हुई है। दोस्तों, प्रेगनेंसी में हर महिला का ब्रेस्ट चेंज होता है, क्योंकि उस वक्त प्रेगनेंसी में आपका मिल्क डक्ट बनना चालू हो जाता है और प्रेगनेंसी में पूरी प्रेगनेंसी जो मिल्क बनता है वो माँ का पहला दूध बच्चे के लिए बहुत अच्छा होता है। वो पोषण से युक्त होता है और रोग प्रतिरोधक क्षमता बच्चे की बढ़ाता है।
तो फ्रेंड्स, जब भी आपकी डिलीवरी हो अपना पहला दूध बच्चे को ज़रूर पिलाएं। पहले की महिलाएं नहीं पिलाया करती थीं, उसे फेंक दिया करती थीं, लेकिन जैसे जैसे रिसर्च हुए पता चला कि ये दूध बहुत ही अच्छा माना जाता है। तो अगर महिला का राइट ब्रेस्ट भारी हो जाता है तो माना जाता है कि गर्भ में लड़का है, और वहीं पर अगर लेफ्ट ब्रेस्ट महिला का भारी हुआ है तो गर्भ में लड़की कंसीव करी है। दोस्तों, अगर प्रेगनेंसी में आपका चेहरा मुरझाया हुआ सा रहता है, आपके चेहरे में कोई भी रंगत नहीं रहती है, चेहरा बहुत मुरझा मुरझा सा लगता है, आपके चेहरे में पिंपल्स, रिंकल्स ये सारी चीज़ें आ गई हैं, चेहरा सांवला पड़ गया है और झुर्रियाँ भी आ गई हैं, तो कहा जाता है कि आपने एक लड़का कंसीव किया है। लेकिन वहीं पे अगर आपका चेहरा ग्लो कर रहा है, आपके चेहरे की रंगत अच्छी हो गई है, तो फिर कहा जाता है कि आपने एक लड़की कंसीव करी है। क्योंकि जब आप एक लड़की कंसीव करते हैं तो आपके बॉडी में महिला का हार्मोन्स बढ़ जाता है, जिसके कारण आप और भी सुंदर और आपका चेहरा ग्लोई लगने लगता है। दोस्तों, गांवों में ये लक्षण बहुत ज़्यादा प्रचलित है और इसे माना भी जाता है और मेरे साथ भी ये लक्षण सही हुआ था। अगला है आवाज़ का भारी होना। दोस्तों, बहुत सी महिलाओं का प्रेगनेंसी के बाद आवाज़ में चेंजेस आते हैं, उनकी आवाज़ में भारीपन आ जाता है। तो अगर आपकी आवाज़ में भारीपन है और वो जेंट्स जैसे हल्के हल्के आने लगे हैं तो कहा जाता है कि आपने एक लड़का कंसीव किया है। फ्रेंड्स, ये सारी चीज़ें, ये सारी बातें टोटल अनुमानित होती है, इसका साइंटिफिक कोई भी प्रमाण नहीं है और ये पूरी तरह से सही हो ये निश्चित नहीं है। तो इन सारी बातों को आप केवल अंदाजे के लिए ले सकती हैं, इसको लेकर आप कोई भी गलत कदम ना उठाएं। उम्मीद है वीडियो में बताई गई जानकारी आपको पसंद आई होगी, यूजफुल लगी होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।